Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक नए क्रिएटर हैं और 2022 के अंदर ही आपने अपना चैनल शुरू किया है या उससे पहले किया हो, लेकिन आपने अभी तक अपने यूट्यूब चैनल की सेटिंग्स नहीं की हैं, आपको नहीं पता वो कैसे करते हैं और उसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है आपके चैनल पे, आपको ये भी नहीं पता। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको यूट्यूब चैनल की कंप्लीट सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है और हो सकता है वीडियो थोड़ी लंबी भी हो जाए, लेकिन वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना, तभी आप समझ पाएंगे कि यूट्यूब की कौन-कौन सी सेटिंग आपको करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, इसमें हमें सबसे पहले अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पे हमें टाइप करना है www.youtube.com। तो हमारे सामने कुछ ऐसी स्क्रीन ओपन हो जाएगी और आपको अपने चैनल से इसमें लॉगिन कर लेना है। मैंने एक डमी चैनल से लॉगिन कर लिया है आपको सिखाने के लिए। उसके बाद आपको टॉप राइट कॉर्नर में जो ये एरो का निशान दिखाई दे रहा है रेड कलर का, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। कई फ़ोनों के अंदर यहाँ पे थ्री डॉट्स दिखाई देंगे, आपको उनके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसे नीचे डेस्कटॉप साइट पे कन्वर्ट कर लेना है। तो ये कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। ओपन हो रहा है अभी ये। तो आप लोग देख सकते हैं जैसा हमें डेस्कटॉप में दिखाई देता है उसी तरीके से हमारे सामने ये खुल चुका है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ इसे। तो आपको यहाँ टॉप राइट कॉर्नर में अपने चैनल का आइकन दिखाई देगा, आपको इस चैनल के आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको यूट्यूब स्टूडियो के ऊपर क्लिक करना है। मैं इसको नेक्स्ट टैब में ओपन कर लूँगा। ठीक है, यहाँ पे get the app continue to studio, तो हमें यहाँ पे कंटिन्यू टू स्टूडियो पे क्लिक करना है। तो ये आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा पेज। यहाँ पे आप सबसे नीचे देख सकते हैं लेफ़्ट साइड में, आपको जूम करके मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको ये सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको इस सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पे सारी सेटिंग्स मिल जाएंगी आपके यूट्यूब चैनल की। तो मैं आपको वन बाय वन इसे बता देता हूँ। ये जनरल है सबसे पहले तो, ठीक है, यहाँ पे ये जनरल का ऑप्शन है। जनरल में यहाँ पे करेंसी आती है, तो यहाँ पे करेंसी है, मैंने यहाँ पे यूएसडी सेलेक्ट कर रखी है, आपको भी यूएस डॉलर यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। ठीक है, सबसे पहला काम आपको यही करना है। उसके बाद यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है, उसके बाद चैनल पे क्लिक करना है आपको, और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको तीन ऑप्शन दिखाई देते हैं, बेसिक इन्फो, एडवांस सेटिंग और फीचर एलिजिबिलिटी। तो बेसिक इन्फो में सबसे पहले आपको कंट्री ऑफ रेजिडेंस है इंडिया, वो आपको सिलेक्ट कर लेनी है। आप जिस कंट्री से हैं आपको वो कंट्री सिलेक्ट कर लेनी है।
यहाँ पे आपको अपने चैनल से रिलेटेड कीवर्ड्स डालने हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एंटर कोमा सेपरेटेड वैल्यूज़, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अपने चैनल के रिलेटेड, जैसे आपका चैनल का नाम आपको सबसे पहले यहाँ पे डालना है। तो मेरा एक डमी चैनल है मेरा, तो ये तो मैं यहाँ पे डेमो लिख देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे स्पेस दे देता हूँ या एंटर कर सकते हैं आप यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे अब मैं कोमा लगा देता हूँ, डेमो, डेमो चैनल, ठीक है। आपको इस तरीके से आपका जिस कैटेगरी का चैनल है आपको वो सारी कैटेगरी यहाँ पे लिख देनी है, जैसे टेक्नोलॉजी, ठीक है, एजुकेशन है तो एजुकेशन, ठीक है, टैक्स से रिलेटेड सारी वीडियोस के कीवर्ड्स आपको यहाँ पे डाल देने हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे एडवांस सेटिंग का ये ऑप्शन दिखाई देता है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो मैं इसे थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ, तो ये इस तरीके से खुलेगा ऑडियंस, ठीक है। Do you want to see your channel as made for kids, ठीक है। तो यहाँ पे आपको हमेशा नो पे ही रखना है, यहाँ पे नो सेलेक्ट कर लेंगे हम, ठीक है। उसके बाद इसमें नीचे आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक कैप्शन है, इसको ऐसे ही रहने देना है। यहाँ पे सब्सक्राइब काउंट है, जो आपके सब्सक्राइबर आपके चैनल पे दिखें कि कितने लोगों ने आपको सब्सक्राइब किया हुआ है, वो अगर आप दिखाना चाहते हैं तो ये डिस्प्ले को ऐसे ही टिक रहने दें, वरना इसे अनटिक कर सकते हैं आप, ठीक है। तो ये एडवांस सेटिंग के अंदर है। उसके बाद फीचर एलिजिबिलिटी का ऑप्शन आता है, तो इसमें आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। See how to gain access to features that you are interested in below default features, आप यहाँ पे देख सकते हैं इस पर साइड में टैप करके। तो यहाँ पे ये इनेबल हो रखा है मैंने, तो इससे मुझे क्या बेनिफिट है, वीडियो अपलोड कर सकता हूँ, प्लेलिस्ट क्रिएट कर सकता हूँ, कोलैबोरेट टू प्लेलिस्ट कर सकता हूँ, add new videos to existing playlist कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये इस तरीके से आप कर सकते हैं। और यहाँ पे आप feature that require phone verification, ठीक है, यहाँ पे आप इसे भी फ़ोन वेरिफिकेशन कर सकते हैं। यहाँ पे अभी मैंने कुछ भी नहीं किया क्योंकि ये डमी चैनल है मेरा, तो मैंने ना तो अभी फ़ोन वेरिफिकेशन किया है इसमें, ना ही कुछ और किया है, ठीक है। तो आप यहाँ पे फ़ोन वेरिफिकेशन भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें आपको ये सब मिल जाएगा। ये वेरीफाई फ़ोन नंबर है, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से वेरीफाई कर सकते हैं अपने फ़ोन नंबर को, और फिर आपको यहाँ पे नीचे सेव कर देना है, ठीक है। या आप सारी सेटिंग्स करके भी सेव कर सकते हैं लास्ट में। उसके बाद यहाँ पे थर्ड ऑप्शन आता है अपलोड डिफ़ॉल्ट्स का, इसके ऊपर क्लिक करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं बेसिक इन्फो में अपलोड डिफ़ॉल्ट्स का मतलब है कि ये ऑटोमेटिक जब भी आप कोई नई वीडियो डालने जाएंगे, यूट्यूब पे अपलोड करने जाएंगे, तो ये सारे टाइटल उसमें ऑटोमेटिक आ जाएगा। डिस्क्रिप्शन में अगर कुछ आप यहाँ पे डालेंगे तो वो ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पे आप विजिबिलिटी सेलेक्ट कर सकते हैं अपनी वीडियो की, ठीक है। यहाँ पे आप टैग्स भी लग सकते हैं जो उसमें ऑटोमेटिक आ जाएंगे, जो आप यहाँ पे लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको एडवांस सेटिंग के अंदर जाना है।
अब एडवांस सेटिंग में आपको सेटिंग करनी है। यहाँ पे जो लाइसेंस है वो आपको स्टैंडर्ड की जगह क्रिएटिव कॉमन्स रखना है, ताकि कोई भी आपकी वीडियो को भी यूज़ कर सके अगर आपको कोई ऑब्जेक्शन ना हो, ठीक है। क्रिएटिव कॉमन्स ही बेस्ट रहता है, आपको मैं यही सजेस्ट करूँगा। उसके बाद यहाँ पे आपकी कैटेगरी आ जाती है, इस पर क्लिक करेंगे तो जिस कैटेगरी का आपका चैनल है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे मैं अभी मान लेता हूँ म्यूज़िक का चैनल है तो मैंने ये सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे language, caption certificate, video language कौन सी है आपकी, हिंदी है, इंग्लिश है, तो वो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सारी लैंग्वेज आ गई, वो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। जैसे मैं यहाँ पे हिंदी डाल देता हूँ, यहाँ पे मैं हिंदी डाल देता हूँ, ये रही हिंदी, ठीक है। ऐसी आप टाइटल और डिस्क्रिप्शन की लैंग्वेज भी यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कमेंट्स है, कमेंट्स विजिबिलिटी में आप देख सकते हैं, यहाँ पे अलाउ कर सकते हैं ऑल कमेंट्स को, जो पोटेंशियली इनअप्रोप्रिएट कमेंट्स हैं उनको होल्ड कर सकते हैं रिव्यू के लिए, और ऑल सारे कमेंट्स को भी रिव्यू करने के लिए होल्ड कर सकते हैं, तो कोई कमेंट करे ही ना, ठीक है। तो हम इसे सेकंड वाला ऑप्शन ही रहने देते हैं। और यहाँ पे ये टिक का निशान है, show how many viewers like this video, मतलब आपकी वीडियो को कितने व्यूअर्स लाइक करते हैं वो अगर आप दिखाना चाहते हैं तो इसे टिक रहने दें, ठीक है। उसके बाद यहाँ नीचे सेव पे आप क्लिक कर लें, ये सारी सेटिंग कर लें, उसके बाद आप सेव कर लें। उसके बाद परमिशंस है, परमिशंस में यहाँ आपको दिख जाता है कि आप इसमें कुछ परमिशंस आपके मैनेज करना चाहते हैं अपने चैनल को, वो यहाँ पे आता है, इसकी आपको ज़रूरत नहीं है अभी, ठीक है। कम्युनिटी है, कम्युनिटी में यहाँ पे इसकी भी ज़रूरत नहीं है, और ये एग्रीमेंट्स हैं। बस ये कुछ सेटिंग्स हैं जो आपको करनी है अपने यूट्यूब चैनल में। जब आप नए नए चैनल शुरू करते हैं तो आपको ये सारी सेटिंग अपने चैनल के अंदर करनी चाहिए। यहाँ पे नीचे सेव है, इस पर हमें क्लिक कर देना है, ठीक है। तो ये सेव हो गई है सेटिंग, ठीक है, नीचे हाईलाइट भी हो गया। तो इस तरीके से आप अपने यूट्यूब चैनल की, नए YouTube Channel Ki Setting कर सकते हैं, जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है।
तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक ये सेटिंग्स नहीं की हैं तो जल्दी से जाके अपने नए चैनल के ऊपर ये सेटिंग्स तुरंत कर लें, इससे आपको काफ़ी बेनिफिट होने वाला है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो उसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.